बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा लेक्चर है वो example of multiple linear regression ही है, बट मैंने आपको पहले जो करवाया था वो मैंने आपको थ्री इक्वेशंस गिवन थी जिनमें हमने वैल्यूज़ पुट की थी, जो हमने कल लेक्चर, इससे प्रीवियस लेक्चर जो है उसमें मैंने वो क्वेश्चन सॉल्व किया था, जिसमें मेरे पास वाई वन जो था वो एक डिपेंडेंट वेरिएबल था और x one and x two जो थे वो मेरे पास टू इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स थे जिन पे वाई डिपेंड कर रहा था। अच्छा स्टूडेंट, आप ये वैल्यूज़ जो है मैंने उसी एग्जांपल से उठाई हैं जो कि इससे प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको ये सॉल्व करके दिया था, जिसमें समेशन ऑफ वाई मेरे पास ये आया था, समेशन ऑफ एक्स वन ये आया था, समेशन ऑफ एक्स टू मेरे पास ये गिवन था, समेशन ऑफ एक्स वन का स्क्वायर की वैल्यूज़ ये ये मेरे पास प्रीवियस जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें आपके पास गिवन है, जिसमें मैंने एग्जाम्पल ही आपको करवाई multiple regression इक्वेशंस की। समेशन ऑफ एक्स टू का स्क्वायर ये गिवन है, एक्स वन एक्स टू का समेशन ये गिवन है, एंड दिस वन ये सब चीज़ें गिवन है, और मेरे पास नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो थी उसमें फाइव थी। अगर आपको वो मेथड मुश्किल लगता है तो मैं आपको एक और मेथड आज करवाने लगी हूँ multiple regression इक्वेशंस फाइंड करने के लिए कि आप उसको कैसे फाइंड कर सकते हो। बाकी फिर ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से मेथड से क्वेश्चन सॉल्व करना ज़्यादा पसंद करते हो, क्योंकि मुझे कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि मैम आप इस मेथड पे आपने बताने, तभी ये मैं अगेन एक और मेथड करवा रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए क्लियरली। अच्छा स्टूडेंट, इसमें हमारे पास ये जो मैं अब मेथड आपको करवाने लगी हूँ इसमें हमारे पास टू वैल्यूज़ गिवन होंगी, जिसमें beta one and beta two मैंने फाइंड करना है, और ये एज अ फार्मूला मेरे पास गिवन है। और ये फार्मूला मेरे पास क्या है, ये मेरे पास है summation of x one y summation of x square का whole square minus summation of x two y and summation of x one x two. इसी तरह जो इसके नीचे वैल्यूज़ आती हैं वो आती हैं जी summation of one square and summation of x two का square minus summation of x one x two का होल स्क्वायर, ये आगे। इसी तरह सेकंड में मेरे पास जो बीटा टू है उसके लिए क्या आ जाएगा, फिर मैं इनमें डिफरेंस भी बताती हूँ, आपको हिंट बताती हूँ कि आपने इन फार्मूलाज को याद कैसे रखना है। Summation of x one y, summation of x one x two, और मेरे पास क्या आ जाएगा summation of x one square and summation of x two का स्क्वायर। ये फार्मूलाज हैं स्टूडेंट जो कि मैं आपको बता रही हूँ for find the beta one and beta two. अगर आपको डिफ़िकल्टी होती है इक्वेशंस में, इक्वेशंस आपको ज़्यादा पसंद नहीं है कि आपके लिए लेंथ ही काम हो जाता है कटिंग करना, उसमें B one B two find करना, ए फाइंड करना, तो फिर आपके पास ये फार्मूलाज गिवन है कि आप डायरेक्ट इन फार्मूलाज को लिखें। आपने ये कैलकुलेशन जीरा फाइंड मैंने पिछले क्वेश्चंस में करवाई है, आपने वैसे फाइंड करनी है, फिर इनको करना क्या है। देखिए स्टूडेंट, अब फार्मूले को आपने याद कैसे रखना है? सेम आपके पास स्टूडेंट, इसमें कोई मुश्किल चीज़ नहीं है कि आपके लिए डिफ़िकल्टी। देखिए जो नीचे वाली टर्म है वो दोनों एक जैसी हैं कि summation of one square summation x two का square minus summation of x, ये यहाँ भी सेम है यहाँ भी सेम है, ये तो आप टर्म याद रखें। अब जो ऊपर वाली टर्म आप पढ़ रहे हो उसमें आपने क्या करना है अपर टर्म में कि summation of x one y one है and summation of x two का स्क्वायर है, ये फॉर द बीटा वन है, ठीक है। आपने यहाँ क्या करना है कि समेशन ऑफ बीटा टू में एक्स टू वाई टू लेना है जो टर्म आप डिस्कस करें, और यहाँ उसके ऑपोजिट आ जाएगा जी समेशन ऑफ एक्स वन का स्क्वायर। सिर्फ डिफरेंस क्या आ रहा है, यहाँ आ रहा है समेशन ऑफ यहाँ एक्स वन आ रहा है बीटा टू में और यहाँ समेशन ऑफ एक्स टू आ रहा है। अब यहाँ देखिए यहाँ हमारे पास क्या गिवन हो रहा है कि आपने यहाँ तो ले लिया ना summation of x one y one, अब आपने यहाँ लेना है summation of x two and y and then क्या आ जाएगा, दो, दोनों वेरिएबल है उनको लिख दें। इसी तरह यहाँ आपने एक्स टू को डिस्कस कर लिया, अब एक्स वन वाली टर्म को लिख के उसके साथ ये दोनों चीज़, तो ये आप फार्मूला याद रख लो कि आपने अपने फार्मूले को ऐसे। अब देखिए स्टूडेंट इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कैलकुलेट करने वाली जो आपने कैलकुलेशन ना की हो, ठीक है। आपको वाई गिवन था, x one x two given था, तो आप इजीली इसको फाइंड कर लिया, आपके पास तमाम की तमाम वैल्यूज़ जो हैं वो गिवन है। अब स्टूडेंट आपने सिंपली इसके अंदर वो वैल्यूज़ को पुट करना है कि आप इसके अंदर वैल्यूज़ को पुट कैसे करेंगे। अब देखें x one and y one given है, x one y y given है, ठीक है। इस तरह summation of x two given है, summation of x two and y भी आपके पास गिवन है, and x one and x two भी आपके पास गिवन है, एंड बाकी ये एक्स वन का स्क्वायर एक्स टू का स्क्वायर और ये हमारे पास चीज़ें गिवन है। इसी तरह हमारे पास summation of x two and y given है, एक्स टू एंड वाई वो गिवन है। इस तरह समेशन एक्स वन का स्क्वायर गिवन है, एक्स वन एंड वाई भी गिवन है, एंड ये हमारे पास ये तमाम वैल्यूज़ गिवन है। आपने फार्मूलाज में पुट करनी है तो मैं आपके पास वैल्यूज़ पुट करा देती हूँ कि हमारे पास जो वैल्यूज़ आ रही हैं आप उसको पुट कर लो। तो हमारे पास जो स्टूडेंट वैल्यूज़ हैं जो हमने प्रीवियस एग्जांपल्स की है, मैं उसी में से ही आपको वैल्यूज़ जो है चूज़ करके और लिख कर दे रही हूँ। तो हमारे पास 85 आ जाएगा, 41.2 आ जाएगा माइनस। आपको मेन चीज़ स्टूडेंट कैलकुलेशन से ज़्यादा ना आपको फोकस करना पड़ता है स्टैट्स में अपने फार्मूलाज पे कि क्या आपके फार्मूलाज ठीक हैं, आप इसे ठीक तरीके से कर रहे हो। तो अगर आपको फार्मूला याद है कैलकुलेशन आपके लिए करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। अब मेन चीज़ स्टूडेंट आपके क्या आ जाती है कि कैलकुलेशन, ये मैंने सारी वैल्यूज़ जैसे पिछली एग्जांपल्स के लिए जो मेरे पास एग्जांपल गिवन थी मैंने उस एग्जांपल के लिए जो कि मैं आपको सॉल्व करवा चुकी हूँ। अच्छा स्टूडेंट इसमें क्या है कि आपके पास जहाँ जिस तरह आपके पास ये y गिवन हो और वेरिएबल हो जी x one and x two आपके पास गिवन हो, तो आप सिंपली उसमें से एक्स वन वाई की गिवन एक्स वन का स्क्वायर लेके फाइंड कर सकते हो, एक्स टू का स्क्वायर, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो कैलकुलेशन आपके लिए करना मुश्किल नहीं है, आपको जो चीज़ याद रखने वाली है वो आपका फार्मूला है जो कि आपने सॉल्व करना है। अच्छा जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको वन पॉइंट सिक्स टू आ जाएगा और जब आप इसको सॉल्व करोगे वैल्यूज़ पुट करके तो आपके पास क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री एट। अब स्टूडेंट बात ये आ जाती है कि ये तो आपको समझ आ गई है कि जी आपने फुल कैलकुलेशन करनी है, ठीक है, जो भी आपके पास वेरिएबल्स होंगे, टू वेरिएबल्स गिवन होंगे और इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और उनको आपने इस फार्मूला, मेन चीज़ याद क्या रखनी है, फार्मूला, फार्मूले में इनपुट करनी है वैल्यूज़ और फाइंड कर लेनी है। आपको मैं मेथड बता देती हूँ, मेन आप फोकस अपने मेथड पे किया करें। अब हमारे पास क्या है, अगर हमने अल्फ़ा फाइंड करना है तो हमारे पास क्या इक्वेशन होती है, मैं इक्वेशन आपको लिखकर बता देती हूँ कि मेरे पास इक्वेशन जी होती है Y one A plus B one X one plus B two X two. अब मैंने तो फाइंड करना है जी ए, ए फाइंड करना है, तो मेरे पास क्या आ जाएगी जी वाई वन, इन दोनों को मैं दूसरी साइड पे ले जाऊंगी तो ये पॉजिटिव साइन है तो ये किस में हो जाएंगे, नेगेटिव साइन में हो जाएंगे, X one and X two this one, and यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा minus B two and X two हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी क्योंकि इनके साइन चेंज हो गए। जब आप इनमें वैल्यूज़ पुट करोगे, ठीक है student, beta one and beta two की वैल्यूज़ पुट करोगे एंड एक्स वन आपके पास कितने हैं, एक्स टू हमारे पास कितने हैं, तो वो फाइंड करोगे तो जो आपके पास वैल्यूज़ आ जाएंगी वो हमारे पास क्या आ जाएंगी one point minus one point double three. अच्छा, अब इसमें एक चीज़ आ जाती है वाई uh, कैसे फाइंड किया हमने, देखिए वाई क्या है, अर्थमेटिक मीन ही है ना, अर्थमेटिक मीन लिया तो हमारे पास क्या आएगा summation of Y divided by N. Summation of Y आपके पास जो गिवन होगा, जैसे कि प्रीवियस एग्जांपल में मैं करवा चुकी हूँ, और डिवाइडेड बाय एन करोगे तो आपके पास जो है वाई की वैल्यूज़ भी आ जाएंगी। तो इसी तरह आपने ये ए की ए इंटरसेप्ट जो हमारा था उसकी वैल्यू भी फाइंड कर ली। अब आपके पास क्या है कि स्टूडेंट बीटा वन की वैल्यू क्या गिवन है, ज़ीरो पॉइंट थ्री एट गिवन है, बीटा टू की वैल्यू आपके one one point six two given है, ए की वैल्यू गिवन है minus one point double three. अब जो आपके पास इक्वेशन है, जो आपने इक्वेशन सॉल्व की है, जिसके लिए आप ये मेथड यूज़ कर सकते हो। वैसे मैंने आपको प्रीवियस एक और मेथड भी बता चुकी हूँ इसी एग्जांपल से रिलेटेड, वो मैंने आपको पिछले लेक्चर में करवाया है। अगर आपको वो पसंद है तो आप उसको कर लो ईजीली, फिर तमाम क्वेश्चन आप उसी मेथड के तहत आप सॉल्व करो। आपको समझ दोनों मेथड क्यों नहीं चाहिए, बट आपको जिस मेथड में ज़्यादा इंटरेस्ट है, जो आपको लग रहा है आप इजीली कर सकते हो, आप उसको अटैम्प्ट करो, ये आपकी चॉइस है। तो उसके बाद हम कहते हैं कि जो हमने फाइंड करना था एस्टिमेटेड जो हमारे पास वैल्यू होती है A plus B one X one plus B two and X two. अब देखिए स्टूडेंट आपके पास ए की वैल्यू गिवन है minus one point double three plus B one की वैल्यू गिवन है three eight X one plus B two की वैल्यू क्या है one point six two and X two. तो ये इक्वेशन रिक्वायर्ड थी जिसके लिए हमने तमाम काम किया। अब स्टूडेंट ये दो आपके पास मेथड हैं जिसमें आपने एक में beta one and beta two का फार्मूला लेके फाइंड कर सकते हो, beta one and beta two direct find कर सकते हो विद द फार्मूला, और एक आपके पास आ जाती हैं जी थ्री इक्वेशंस गिवन हो जाती हैं जिसमें आप इन तीनों इक्वेशंस को आपस में सॉल्व करते हो, उसमें से A B and beta one and beta two, B one and B two की जो वैल्यूज़ हैं वो फाइंड करते हो और फिर इक्वेशंस में पुट करते हो। अब आपको जो मेथड, ये आपके पास ज़रा शॉर्ट मेथड हो जाता है कि आप डायरेक्ट फार्मूलेज में वैल्यू पुट करते हो और फाइंड कर लेते हो, वो आपके पास ज़रा आपको इक्वेशन सॉल्व करनी पड़ जाती है, इस वजह से ज़रा अक्सर स्टूडेंट्स को डिफ़िकल्ट भी लग रहा होता है, बट ये आपकी चॉइस है, आप इन दोनों मेथड में से जो आपको ईजी लगता है आप सॉल्व कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट, तो आई होप आपको इस मेथड की भी समझ आई होगी। मैंने इसके लिए ज़्यादा काम नहीं किया, वर्क नहीं किया, क्योंकि मुझे पता था कि जो वाई है वो टू वेरिएबल्स इन्वॉल्व होते हैं, ये तो आपको भी अब पता है multiple regression में। तो आप सिंपली अगर आपको कहा जाए कि जी आपने एक्स वन का स्क्वायर फाइंड करना है, आप फाइंड कर सकते हो, एक्स टू का स्क्वायर फाइंड करना है तो आप इजीली कर सकते हो। इसी तरह मैंने इस वजह से इस डेटे को ज़्यादा नहीं फोकस किया, बल्कि मैंने आपको बता दिया कि प्रीवियस एग्जांपल जो हमने सॉल्व की है उसी अगर डेटे को आप लेके इस फार्मूले में पुट करोगे दोनों में, तो आपकी इंशाल्लाह ईजिली इक्वेशन जो है वो सॉल्व हो जाएगी। स्टूडेंट आई होप आपको भी इस मेथड की समझ आई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको कमेंट्स में ज़रूर जवाब दूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।